हेलो हेलो एवरीबन कैसे हैं आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हो मैं सुमान और आप देखने हैं सुमान गंगवर की किचिन चैनल मैं आज गुड और केले की एक बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी मिठाई लेकर आई हूं केला अगर आपके अत्री प्के हों तो सारे लोग केले को फेक देते है हैं बहुत ही जो खाने में हल्दी और टेस्टी विल्ट रहती है och अपने घर पratic बने होते हों आपने अपने घरिक र ceremonial पर मैं एक क्टोली कोड़ लेले और एसे एक बड़े बमste पानी में गउल मैंने यहापे कद्ऄ कर सकते हैं गुल नाइंगे ने झाल कि चुल लाए तो अलए बाल में रखेंगे पानी नली है यह एक अधंड़क already अधसे ओर फ्ट कहल्य बना लेते हैं अच्छे स चुछ लेंघेंगे अधसे एक करके भूद अधसे उसका स watch is a बना लेते हैं अच्छे से घोल उसे न यंद्यायों कि मकम कोई नियुक्त क सब्सक्राइब ृव में युक्त को सतहिए कर दिक्तु है और ठोड़erekat अपनेग में कि शानने चांब लेंगे और चलैंढे आगे चलते देखिये यहां in निया साथ से 80 के लिए यहां यह बहुत ज्यादा पक हुए और जो आगर अपने हर पिपटेए दो चल के पलिस लगा करत मिंदै और नहीं जाते हैं तो 具 दिसलिए नहीं भी जैए यह टेस्यoth बहुत TP टेश्टी वानती है उन्याटेट और शरू सुरू करते हैं अभीने 123 दलेंगे और 1970 कर देखनेंartamon 00570- Blindee लेजले मैंने रख एक और इनके Лम्राची आपा धराईंगे नाया मे बशल मच रखे तना लगाने उसे प्रटको नाम डाओ लेंगे चुटे शोटे-चुटे टुकडों में काट लेते हैं अब है यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स यहां पर केला विल्कुल मैस होके तयार हो गया है और इसे रख देते हैं और चलिए गैस की तरफ चलते हैं देखिए फ्रेंड्स यहां पर गैस ओन कर दिया है और कडाही में घीर डालेंगे यहां पर मैंने गेस अन कर दी और कड़ाइं में दो चमच्षी डाल दिया है दो बड़े बड़े समच्खी डालाय अब यहां पर मैंने थोड़े फूर्ट ले लिए हैं अपनी मनपसंँ अब बादाम और बाघष लिए हैं लोगा हो गया अब इसमें डाल गते हैं थोड़ी बादाम और काजु लिये हैं अबने अच्छे से रोष्ट करेंगे कलर चेंज होने तक रोष्ट करते हैं इन्हें देखिए यह हमारे अच्छे से रोष्ट होगे कलर चेंज हो किया है अब इन्हें निकाल लेते हैं और यहां पर मैं थोड़ी किसमी से डाल देती हो नेवी भून लेती हैं अच्छे से दूचुकिए गया देखिए फ्रेंड्स बही घी है और उसी में हम एक कटोरी बेशन डाल देते हैं एक से त्याड़ कटोरी बेशन डालेंगे आप इसमें आटा भी डाल सकते हैं आटा अच्छे तरीके से भूनोंगे देखिए फ्रेंड्स एक कटोरी दाल दिया आदा कटोरी यह हैं डेर कटोरी इसमें बेशन डाल रहे हैं और इस अच्छे तरीके से मेडियम ने पर भूनेंगे और कशूब कलर चेंज आने तक जब तक इस बेशन में खुझून आ जाया कि देखिए फ्रेंट्स यहां पर हमारा आधा वेशन भुन चुका है अब इसमें एक से डेड़ चमत सूजी डालेंगे यह मैंने सूजी डालती कि देखिए यहां पर मैंने जड़ चमत सूजी डाल दी है इसे दाना मतलब दर दरा सा थोड़ा से अच्छा लगे वर्फी में इसलिए मैंने सूजी डाल दीए इसमें दाने दार देखने के लिए और इसे अच्छे तरीके से भून लेते हैं देखिए फ्रेंट्स यह अच्छे से भून गया है पूरा कलर चेंज हो गया इसका और सूजी भी हमारा अच्छे से भून गया है अब हम इसमें यह केली का मिक्चर डालेंगे केली का मिक्चर डालते हैं इसमें और इसे अच्छे से मिट्स करेंगा खोब इसा घुनेंगे तो इसे लिए मेडियुम लोग पर इसे भूनेंगे अच्छे करें किसे बहुत ही अच्छी बहुत ही टेस्टी मिठाई बनती है इसे खुब आच्छे से इसे मेस कर लिया अच्छे से आटा में बेशन में मैस कर लिया और इसमें यह जो कोड का घूल बनाया था जो कोड का घूल बनाया था इसे छान कर और इसमें डाल देते हैं देखिए फिरेंट्स इसमें हमने यह घूल डाल लिया है अब इसे अच्छे से मेस करेंगे और इसे चलाएंगे कर दो गया टा प्रम कर दोड़़्य कर दो के दो कि दो कर दोड़ को डेखिए अब इसमें खुश्बू के लिए इलाची पाउडर डालेंगे और एक चमच्गी डालते हैं इसमें यहाँ पे कर लेते हैं जब तक इसे भूनते रहेंगे अच्छे से चलागते रहेंगे देखिए फ्रेंट्स यह बनने वाला है और इसमें थोड़ा सा घी डालेंगे और जो ड्रावी फ्रूट्स डालेते थोड़े ड्रावी फ्रूट्स डाल लेते हैं थोड़े बचा के राखेंगे इसमें डाल लेते हैं और एक चमच घी डालेंगे इसमें बहुत यह तक फ्लेवर आएगा इससे यहां पर घीमिन डालेंगे इस टाइम पर तो और बहुत अच्छी खुजूग आती है देखिए फ्रेंट्स इसने कड़ाही चोड़ दिये यह बिटर हैं यह बिटर हैं यह अपर से तोड़ने कड़ाही चोड़ दिया है नीचे से थोड़ा थोड़ा सा लग गया मिरा और एक मे लेट में यह केक टिन हो या किसीमें और ओले खीना में हैं देखिए फिरांट सामने इसमें लोट लिया और हमने थाली में ग्रीस करके और इसे हाथ से इसे खूब अच्छे से सेपरेट कर लिया है और खूब अच्छे से लिए अब इसे सजा लेंगे यह थोड़े से ड्राइफोड है यह उपर से डाल लेते हैं अब इसे एक दू घंटे के लिए ठंडा होने के लिए रख देते हैं और फिर इसे बर्फी के पीस में कट करेंगे आपकी जैसे इच्छा उसमें कट करेंगे द्रह्यें फ्रैंट्स यह ठंडी हो गई है एक घंटे के बाद और इसमें कट कर लेते हैं बर्फी के फिस में आपको именно कट कर सकते हैं कि ट्रींगल से पिया को booklet सथ में कट कर सकते हैं यहाँ पर आपकिन बर्फी के फिस में गसे में कट कर रहा हूं बड़े बड़े पीस में यहां कट कर देखिए फिरेंट यह हमारी मिठाई कितने अच्छी तयार बनके रेडी हो गई है बनके तयार हो गई है और देखिए कितनी सुन्दर कितनी अच्छी लग रही है न बिल्कुल केले की वर्फी आप लगेगी नहीं कि यह खाकर देखना एक बना कर देखना मेरे रेसिपी बिल्कुल बहुत ही अच्छी बहुत ही अच्छी लगती है बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेश्टी रहती है देखिए आप इस रेसिपी को एक बार चरूर ट्राइ करना बना कर देखना अगर मेरे रेसिपी आपको अच्छे लगे तो आप लाइक एंड शेर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना थेंक यू बाइ बाइ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए बाइ